और सबसे पहले तो यह login देखे यहाँ पर login करूंगा तो invalid बता देगा invalid यह invalid इसलिए बता रहा था क्योंकि इसको आज हम लोग सुबह सुबह उठ चुके हैं और आज दिन काफी excitement होने वाला है क्योंकि IIT पत्ना CSDA का आज हम लोग का पहला class है और IIT पत्ना इस course को पहली बार ही launch भी किया और हम लोग इसके पहले year के पहला batch का पहला चात्र तो नहीं कहेंगे यही excitement के साथ मैं सुबह उठ जाता हूँ और अभी मूँ थोड़ा सा दो लेता हूँ और यहाँ पे अपने बालों का थोड़ा सा ख्याल करते हुए 11 और 12 ओनलाइन करने के बाद अब 13 ओनलाइन करने की तैयारी करते हुए राहुल राज कॉलेज लाइफ एक दम बढ़बाद करने की और अगरसर तो चलिए आप हम लोग स्क्रीन पे आते हैं और आप सभी से बात करते हैं ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं आप सभी का स्वाइब है राहुल ड्रेजरी यूट्यूब चानल पे और आज का ये वीडियो ब्लॉग टाइप होने वाला है क्योंकि आज आई आई टी पत्ना CSDA और PVA का ओफिसियर क्लास स्टार्ट होने वाला है तो आज किस वीडियो में हम लोग आपको दिआएने कि ब दोरा सा नहान लेते हैं और उसके बाद अपने PC सेट अप पे जाके आप लोग को बताते हैं लोग इन कैसे करना है और आज का क्लास कैसा रहा और चलिए बाइज अब कुछी देर में पहला क्लास स्टार्ट होने वाला है बेसिकली मुझे लगता है कि ये इंट्रोडेक्श क्लास होगा तो चलिए एक क्लास स्टार्ट होता है उसके बाद आप लोग से मिलते हैं क्लास स्टार्ट क्लास एंड होने के बाद मैं बताऊंगा कि क्लास में क्या क्या हुआ हुआ सो जुरे रही है मेरे साथ और चलिए इंजॉय करते हैं इस जानने को चलो होने ही वाला है आइटी पत्नाम में तो देख सकते हैं आप लोग को तीन सॉटकट डाउनलोड करना होगा इसको और इसको युदि आप लोग अपने सॉटकट में डाउनलोड कर लिजेगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा तो फर्स्ट जो लेक्चर था उसमें बताया गया बहुत स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रहा है लोग इन करने में तो चलिए मैं भी आप लोग को बताता हूँ कि यहाँ पे लोग इन करना कैसे है तो यहाँ पे देखेगा एक ओप्सन यहाँ पे यह आएगा जब इस पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का खुलेगा और सबसे पहले तो यह लोग इन देखे यहाँ पे लोग इन करूँगा तो इन्वैलिड बता देगा इन्वैलिड यह इन्वैलिड इसलिए बता रहा था क्योंकि इसको आप अपने इमेल आईडी से लोग इन करने का कोसिस कर रहे होंगे इसी लिए ये invalid बताता है तो चलिए अभी हम लोग अपना email खोल लेते हैं और IIT पटना के तरब से जो official email पे जो student ID प्रोवाइड किया गया है वो उससे खुलेगा तो यहाँ पे चलिए कुछ blur भी हम लोग को करना पड़ेगा तो यह है official email ID password थोड़ा सा blur यहाँ पे password है नहीं तो मेरा पूरा सत्यानास हो जाएगा तो उसी से आप लोग को यहाँ पे login करना है तो आप लोग जैसे ही वो डाल के और password डाल येगा तो login आप लोग का हो जाएगा और यह जो है इसी पे जो live lectures चलता है इस पे आप लोग को recorded मिल जाएगा model पे नहीं model पे सारा वो library बगेर आ रहेगा और और भी बहुत कुछ है मैं आप लोग को screen सायद नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि privacy का issue आ सकता है उन लोग के तरब से तो यदि अभी भी आप लोग को login login करने में अब तो कोई issue नहीं आ रहा होगा क्योंकि यही था लोग अपने से email ID से बना के login कर रहे थे तो उसी में problem आ रहा था तो अभी एक class दो class अभी और साम में हैं तो चलिए वो करते हैं और उसके बाद आप लोग को उसका भी experience बताते हैं बाई में रखता हूं कहने को यह city है लेकिन यहां पे wifi थोड़ा सा कम available है हो जाएगा कुछ दिन में बस पोल जैसे ही लग जाएगा हो जाएगा हाँ तो है guys चलिए अब हम लोग चलते हैं model पे और आप लोग को दिखाते हैं कि उस पे हम लोग को क्या मिलेगा यह कुछ इस परकार का website है और यहां पे जैसे ही click कीजिएगा खेर मैं आपको screen तो नहीं दिखा होगा लेकिन हलका सा part दिखा सकता हूं देखिए यह हलका सा part चुंकि इसमें बहुत security issue हो सकता है privacy है अपनी उसकी उसको अभेलना ना करते हुए इस पे क्या-क्या मिलता है यह मैं आप लोग को बता देता हूं Central Library Academic Portal My Course पे आप लोग click कीजिएगा तो आप लोग का यहां पे जितने course हैं वो निकल जाएगा और उस पे यदि आप लोग जाके click कीजिएगा तो आप लोग का syllabus और कौन सा book book कौन सा recommended है वो उसका PDF यहां पे आप लोग को मिल जाएगा तो within 7 days आप लोग इसको download कर ले बरना 7 दिन के बाद आप लोग इसको access नहीं कर पाऊगे हाँ यहां पे download नहीं कर पाऊगे यहां पे तो यह रहेगा ही रहेगा और जब central library पे click करते हैं तो click करके देखते हैं loading हो रहा है और यहां पे library का भी आप लोग को e-library का access यहां पे मिलेगा grades और competition participate मतलब आप लोग जाओ खुद से खुद से explore करो देखो और जितने juniors हैं मेरे उनके लिए मैं यह वाला part दे देता हूँ सो यही सब है इसके अंदर सो जाइए तब तक के लिए good bye आप सब्सक्राइब आप लोग का इंग्लिस क्लास लाइक चल रहा है सर कॉम्मुनिकेशन इसकी के बारे में बता रहे हैं सो चलिए इसके इसमें तो क्लास करते हैं आप लोग को टाइम लैप्स भी पीछे आप लोगों में देखा होगा क्लास लगभग ओवर होने वाला है इस कोर्स से रिलेटेड यदि आप जूनियर्स हैं तब आपको कुछ डाउट होना नहीं चाहिए आप जई पर प्रप्रेशन कीजिए लेकिन उसके बात लिए यदि आप लोग को कोई डाउट है तो नीची कोमेंट बॉक्स में ही लिक है इंस्टाग्राम पर मैं हो चुगा हूँ देख देखके तो है गाईज ओवर ओल यदि फर्स डे का एक्स्पिरियंस मुझसे पूछे तो बहुत अच्छा था सो बहुत स्मूतली क्लास चला और लैग मेरे एंड से तो नहीं दिख़ा उनके एंड से भी लैग नहीं था कुछ बचे बोल रहे हैं लैज था लैग था तो हो सकता उनका इंटरनेट स्लो हो और बहुत अच्छा लगा class करके वैसे class से पहले बहुत से doubt सभी के मन में थे मेरे भी मन में थोड़ा बहुत doubt था वो भी clear हो गया यदि अभी भी आपके मन में थोड़ा भी doubt है तो नीचे comment करे या फिर यदि आपको form भड़ने में या फिर कोई भी अन्य लॉगिन करने में दिक्कत हो तो आप डिफरेंट WhatsApp ग्रूप, Telegram ग्रूप जोईन कर सकते हैं मेरा ही नहीं बलकि आज कल धेर सारा WhatsApp ग्रूप, Telegram ग्रूप बन चुका है तो वहाँ पर जाइए अपना लिखी और Sigma Student का जो हम लोग का Community है वो बहुत Helpful Nature का है आप कहीं भी लिख दीजिएगा वो आप लोग को तुरहत हेल्प हो जाएगा So login बगेरा मेरा सब कुछ Complete हो गया और Monday से Good to go class के लिए और जो materials ये लोग दिये हैं वो जाइए आप लोग देखिया और पढ़िये जहां पर दिक्कात आता है faculty से पूस्ताच कीजिए बातचीत कीजिए course आने से पहले तक बहुत बच्चे के मन में doubt था और तोट फरजी है क्या है नहीं है अब आप लोग को पता चली गया होगा सारा जवाब सवाल का सारा जवाब का सवाल मिल ही गया होगा आप लोग को तो on this note आज का ये वीडियो शमप करते हैं मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए good bye see you in my next video bye bye